Assalamu alaikum students, how are you? Hope so you all are fine. Students, today we are going to practice page 92. So open your page 92. Students, आप लोग इस पेज की प्रैक्टिस अपने रफ रजिस्टर्स पे करेंगे। अपने आप लोग अपने रफ रजिस्टर्स ओपन करें, उसके साथ अपने मैथ्स की बुक ओपन करें। मैथ्स की बुक का पेज 92 ओपन करेंगे आप लोग। जी तो स्टूडेंट्स, आज हम लोग यहाँ पे पेज नंबर 92 में टू का टेबल रिपीट करेंगे। आज हम मल्टीप्लिकेशन करेंगे और यहाँ पे हम कौन सा टेबल यूज़ कर रहे हैं, टू का। हम अपना फर्स्ट क्वेश्चन करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में हम देखेंगे कि टू कितने टाइम्स राइट हुआ हुआ है, कितने टाइम्स राइट हुआ हुआ है। आप लोग मेरे साथ काउंट काउंट करेंगे। वन टू थ्री, कितने टाइम्स राइट हुआ हुआ है, वन टू थ्री। यहाँ पे हम राइट करेंगे कि टू कितने टाइम्स आया हुआ है, कितने टाइम्स आया ये, थ्री टाइम्स। हम यहाँ थ्री राइट करेंगे। ये कौन सा साइन है, जी, ये मल्टीप्लिकेशन का साइन है। उसके बाद यहाँ पे टू हमने राइट किया है। टू हमने इसलिए यहाँ पे राइट किया है क्योंकि हम यहाँ पे टू के टेबल यूज़ कर रहे हैं। अब इसका आंसर राइट करेंगे, three two times six. Next question करते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम काउंट करेंगे कि टू कितनी टाइम्स यहाँ पे हम ले रहा है, यहाँ पे कितनी टाइम्स टू राइट हुआ हुआ है। मेरे साथ काउंट करेंगे, वन टू थ्री फोर, कितने टाइम्स राइट हुआ हुआ है, फोर टाइम्स। तो यहाँ पे मैं लिखूँगी फोर टाइम्स, क्योंकि टू जो है यहाँ पे फोर टाइम्स राइट हुआ हुआ है, इसलिए मैं यहाँ पे फोर लिखूँगी। मल्टीप्लिकेशन का साइन है ये। उसके बाद मैं यहाँ पे टू राइट करूँगी, four two times eight. Next करेंगे हम, यहाँ पे राइट हुआ हुआ है फाइव। इस, इसका मतलब ये है कि यहाँ पे जो टू है हम इसको फाइव टाइम्स राइट करेंगे। हम यहाँ पे राइट करेंगे two plus two plus two plus two plus two. मैंने यहाँ पे कितनी टाइम्स फाइव टू राइट किया है, फाइव टाइम्स। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, five multiply two. Five two times क्या होता है, टेन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। नेक्स्ट में है, यहाँ पे आप लोग मेरे साथ काउंट करेंगे, यहाँ पे टू कितने टाइम्स राइट हुआ हुआ है, one two three four five six seven, seven times write हुआ हुआ है। यहाँ पे मैं सेवन राइट करूँगी, मल्टीप्लिकेशन का साइन आएगा यहाँ पे, उसके बाद टू राइट करूँगी, क्योंकि हम टू का टेबल कर रहे हैं आज, इसलिए मैं यहाँ टू राइट करूँगी। Seven two times fourteen. Next हम करेंगे, नेक्स्ट में है टू।
कितनी टाइम राइट हुआ है? वन टू थ्री फोर कितने टाइम्स हुआ हुआ है? फोर टाइम्स तो मैं यहाँ पे फोर राइट करूँगी मल्टीप्लिकेशन का साइन उसके बाद टू राइट करूँगी। फोर टू टाइम्स क्या होता है? एट उसके बाद अपना नेक्स्ट पार्ट करेंगे। नेक्स्ट पार्ट में है multiply to answer these one has been done for you इसमें जो पहला है, इसे हम देखते हैं how many eyes do four cats have इस इसका मतलब ये है कि हमारे पास चार कैट्स हैं, चार बिल्लियाँ हैं, उनकी कितनी आइज़ होंगी, चारों बिल्लियों की। अगर एक बिल्ली की कितनी आइज़ होंगी, दो होंगी और चार बिल्लियों की हम बताएँगे कि कितनी होंगी। हम यहाँ पे चार लिखेंगे, उसके बाद हम मल्टीप्लिकेशन का साइन राइट करेंगे और अब एक बिल्ली की दो आँखें हैं, यहाँ पे हम दो लिखेंगे। उसके बाद हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे, इसका आंसर राइट करेंगे, फोर टू टाइम्स क्या होता है, एट। इसके बाद हम नेक्स्ट करते हैं, how many feet do two boys have. अब हमने यहाँ बताना है कि दो लड़के हैं, उनकी कितनी, कितने उनके पाँव होंगे। हम ये बताएंगे। अब एक लड़के के कितने पाँव हैं, दो। तो दो लड़कों के हम यहाँ पे बताएंगे कि कितने होंगे। हम यहाँ पे राइट करेंगे टू, क्योंकि दो बॉयज़ हैं इसीलिए हमने यहाँ पे टू लिखा है। और फोर, अब दो लड़के हैं, एक लड़के के टू, टू फीट्स हैं तो दो की कितनी होंगी, फोर। तो हम यहाँ पे राइट करेंगे टू और यहाँ पे फोर राइट करेंगे। टू फोर टाइम्स क्या होता है, एट। उसके बाद नेक्स्ट है how many hands do six girls have. यहाँ पे हमने बताना है कि छः लड़कियाँ हैं, उनके कितने हैंड्स होंगे। एक लड़की के कितने हैंड्स होते हैं, हमारे कितने हैंड हैं, टू। तो हम यहाँ बताएंगे कि कितने सिक्स गर्ल्स के कितने होंगे। हम यहाँ पे सिक्स राइट करेंगे, उसके बाद मल्टीप्लिकेशन का साइन, उसके बाद एक लड़की के कितने हाथ होंगे, दो, वो हम यहाँ पे राइट करेंगे। सिक्स टू टाइम्स क्या होगा, ट्वेल्व। नेक्स्ट हम करेंगे how many ears do nine tigers have. हम हमने बताना है कि हमारे पास नौ शेर हैं, इनके पास इनके कितने कान होंगे। एक शेर के कितने कान हैं, दो हैं, तो हम यहाँ पे बताएंगे कि नौ के कितने होंगे। हम यहाँ पे नाइन राइट करेंगे क्योंकि हमारे पास नाइन टाइगर्स हैं। उसके बाद मल्टीप्लिकेशन का साइन आएगा, उसके बाद हम टू राइट करेंगे क्योंकि एक शेर के दो कान हैं। नाइन टू टाइम्स क्या होता है, एटीन। जी तो स्टूडेंट्स, यहाँ तक हम आप लोग अच्छे तरीके से इस पेज की प्रैक्टिस करेंगे अपने रफ रजिस्टर्स पे, और ये जो आप लोग अपने रजिस्टर पे अपना आ, आ, क्ला, क्लास वर्क आप करेंगे, ये आपने स्कूल की ऐप पे आपने सेंड करना है। Okay students, take care and अल्लाह हाफिज़।